नमस्कार दोस्तों, नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ai asaan hai यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर चैनल पहली बार आए तो रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए, ताकि हिंदी माध्यम के जो विद्यार्थी हैं, जो हिंदी माध्यम में machine learning, deep learning, artificial intelligence सीखना चाहते हैं, वो लोग इस चैनल के माध्यम से, इस चैनल में जो बातें बताई जाती हैं, जो वीडियो बनाई जाती है, उसके माध्यम से वो लोग machine learning, deep learning और artificial intelligence हिंदी में सीख सके, हिंदी में समझ सके। क्योंकि देखा गया है कि लोग अंग्रेजी में ज़्यादा समझ नहीं पाते हैं, उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके फिर समझते हैं। तो अगर डायरेक्ट यहाँ पे आपको हिंदी में ही पढ़ने को मिल रहा है, हिंदी में चीज़ें सीखने को मिल रही हैं, तो यहाँ से क्यों ना फायदा उठाया जाए। बिल्कुल फ्री में मिल रहा है तो फ्री में तो कोई भी चीज़ मिले खूब भर भर के जाना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों आज मैं जो बात बताने जा रहा हूँ वो pytorch के बारे में बात बताने जा रहा हूँ। जो इसके पिछला लेक्चर था उसमें हमने देखा था कि pytorch क्या होता है, pytorch का यूज क्या होता है, pytorch की हिस्ट्री क्या होती है, इत्यादि बातें हमने पिछले वाले वीडियो में देखी। तो आपको अगर उससे रिलेटेड कुछ ज़्यादा डिटेल चाहिए तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो आज वाली वीडियो हम लोग देखेंगे कि पाइथन pytorch के साथ कैसे शुरू किया जाए और pytorch के चेक कैसे करेंगे कि हमारे प्रोग्राम में pytorch इनेबल्ड है या नहीं है, pytorch को इंस्टॉल कैसे करेंगे different cloud platform like AWS, Azure and Alibaba cloud या माइक्रोसॉफ्ट का जो क्लाउड है उस पर, या गूगल का जो क्लाउड है उस पर हम लोग pytorch इंस्टॉल कैसे करेंगे, वो सभी चीज़ें हम लोग आज की वीडियो में देखने वाले हैं। तो आज का वीडियो जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, क्योंकि आप बहुत कुछ लेके जाने वाले हैं, यहाँ पे कुछ खोने वाला नहीं है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने अब तक आपको pytorch से फेमिलियर करवा दिया है। pytorch क्या होता है, एक फ्रेमवर्क होता है to develop the deep learning model, to train the deep learning model and to deploy and to test the deep learning model. मतलब deep learning के लिए यह स्पेशली फ्रेमवर्क होता है जिसका यूज आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने को अगर deep learning का प्रोग्राम बनाना हो, deep learning का मॉडल ट्रेंड करना हो तो आप कैसे करेंगे, उसके लिए मैं आपको Google colab से आज परिचित करवाने जा रहा हूँ कि Google colab जिसका यूज करके हम लोग machine learning में जो क्लासिफिकेशन वाले एल्गोरिदम थे, जो रिग्रेशन वाले एल्गोरिदम थे या अनसुपरवाइज रिलेटेड जो क्लस्टरिंग थी, उसमें जो हमने प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन किया था सभी हमने Google colab के थ्रू ही किया था। तो Google colab आपको जुपिटर नोटवर्क नोटबुक जैसा एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जिसमें आप पाइथन से रिलेटेड प्रोग्राम लिख सकते हैं और रन कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, वैलिडेट कर सकते हैं, हर एक चीज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। तो Google colab का फायदा ये है कि आपको गूगल ड्राइव से डायरेक्ट कनेक्ट करवा देता है और गूगल ड्राइव में आप डेटा अगर रखेंगे वो आपका Google colab से सिंक रहता है, आप उस डेटा का यूज़ कर सकते हैं अपने मॉडल को ट्रेन करने के लिए।
या मॉडल को डिप्लॉय करने के लिए, मॉडल को टेस्ट करने के लिए आप उस डेटा का यूज़ कर सकते हैं, जैसा हमने अन्य एग्जाम्पल में किया है। तो आप वैसा समझ सकते हैं। आप मशीन लर्निंग वाले प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको हर एक चीज़ बिल्कुल आराम से मिल जाएगी, लेकिन आपको यहाँ पे भी हर चीज़ समझ में आएगी क्योंकि मैं यहाँ बिल्कुल बिगिनिंग से बता रहा हूँ और आपको अन्य कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो चलिए आखिर में Google colab का यूज़ क्यों करें। Google colab आपको जीपीयू एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। जीपीयू क्या होता है? ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट प्रोवाइड करता है, जो कि deep learning या मशीन लर्निंग या artificial intelligence के प्रोग्राम को रन करने के लिए, के प्रोग्राम के मॉडल को ट्रेंड करने के लिए, उसको डिप्लॉय करने के लिए बहुत ही आवश्यक है। क्यों? क्योंकि यह पैरेलल प्रोसेसिंग प्रोवाइड करता है, पैरेलल प्रोसेसिंग से प्रोग्राम की एग्जीक्यूट करता है, इसमें कोई भी लेटेंसी नहीं आती है, ठीक है। आपका मॉडल में को जो रन करने में जो टाइम लगता है वो कम लगता है, कॉस्टिंग भी कम आती है, और सबसे बड़ी बात होती है कि आपका मॉडल का डिप्लॉयमेंट बड़ी आसानी से हो जाता है। इसीलिए हम लोग जीपीयू का यूज़ करते हैं। तो जीपीयू का यूज़ पहले क्यों नहीं होता था और पहले artificial intelligence इतना पीक पे क्यों नहीं था? क्योंकि तब जीपीयू नहीं था, जीपीयू का कॉन्सेप्ट ही नहीं आया था। जीपीयू के अंदर एक कूड़ा नामक एक इंटाइटी होती है, एक पैरामीटर होता है, इस जो तब नहीं आया था, इसीलिए artificial intelligence, machine learning, deep learning इतना पीक पे नहीं था। नहीं तो बात तो इसकी उन्नीस सौ पचास से ही चल रही है कि artificial intelligence आ चुका है, तभी से सारे सारे जो एल्गोरिदम है, जैसे नेओ बायस हो गया, या के मीन्स क्लस्टरिंग हो गई, या एस वी एम हो गया, या फिर के एन एन हो गया, डिसीजन ट्री हो गया, अनसुपरवाइज लर्निंग हो गई, सुपरवाइज लर्निंग हो गई, neural network है, तब से ये सब आए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये नया हुआ आया हुआ है, ठीक है। यहाँ तक कि आप लोग मशीन लर्निंग के कई सारे प्रोग्राम भी यूज कर रहे हैं, लेकिन हमको पता नहीं लग रहा है। जैसे गूगल में हम लोग मेल डालते हैं ना, मेल लिखते हैं, वो ऑटोमेटिक जो वर्ड आपको गेस करके आता है, वर्ड प्रेडिक्ट करके आता है, वो भी मशीन लर्निंग ही है। जब हम लोग वीडियो देखते हैं यूट्यूब में, जो ऑटोमेटिक वीडियो का रिकमेंडेशन होकर आता है, वो भी मशीन लर्निंग ही है, ठीक है। आपका मेल, जीमेल में जो स्पैम फिल्टरिंग होती है, वो भी मशीन लर्निंग ही है, ठीक है। या हम लोगों को जो एक गूगल मैप के थ्रू जो हम लोग अपना रास्ता भटक जाते हैं तो उसे पूछते हैं या लोकेशन जानते हैं, वो भी मशीन लर्निंग ही है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं हम लोग यूज करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं है कि मशीन लर्निंग है कि नहीं है। तो उन सभी चीज़ों को मशीन लर्निंग के मॉडल के ट्रेन करके ही बनाया गया है। मशीन लर्निंग में होता क्या है, इसमें आपको कोई सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम बनाने की जरूरत नहीं होती है। मतलब जिन चीज़ों को हम लोग नहीं कर सकते हैं उन चीज़ों को करने के लिए मशीन लर्निंग की आवश्यकता होती है। जैसे वेदर फोरकास्टिंग होती है, ठीक है, या फिर भूकंप का पता लगाना हो गया, या कैंसर रोगों का निदान करने के लिए कैंसर रोगों की पहचान करना हो गया, ठीक है। तो उसके लिए आप कहाँ तक प्रोग्राम करते फिरेंगे, ठीक है। उस इसीलिए क्या होता है कि मॉडल को ट्रेन किया जाता है, ठीक है। मॉडल को ट्रेन कैसे करते हैं, कैंसर कैंसर रोग की अगर आपको पहचान करनी है, ठीक है, तो आप कैंसर रोग से संबंधित जितनी भी जानकारी होती है, जितना भी डेटा होता है, जितना भी उसके पिक्चर होते हैं, जो भी सिम्टम्स होते हैं, वो आप मॉडल को फीड करेंगे उसको, ठीक है। मॉडल को फीड करेंगे, मॉडल क्या करेगा, उसके आधार पर ट्रेंड होगा, और जब कोई नया फीचर आएगा तो नए फीचर का पुराने फीचर से मैच करेगा, ठीक है। अगर मैच होता है तो उसके बाद वह आउटपुट प्रेडिक्ट कर देगा कि इस पेशेंट को कैंसर है या नहीं है, अगर है तो कौन से स्टेज का है, ये सभी चीज़ें वो बताता है। तो ये रहा कुछ Google colab के बारे में इंफॉर्मेशन। ये कुछ ज़्यादा ही बता दिया हमने क्योंकि आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, इसलिए हमने बताया। अगर आपके पास इंटरनेट का एक्सेस है तो, तो आप Google colab का यूज कर सकते हैं, लेकिन आपके पास इंटरनेट का एक्सेस नहीं है तो आप क्या करेंगे, ठीक है। इंटरनेट का एक्सेस तो सबके पास होता है, लेकिन मान लीजिए डिस्कनेक्ट हो रहा है इंटरनेट, या कहीं आप ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे इंटरनेट की इतनी सुविधा नहीं है, तो क्या करेंगे? तो उसके लिए आपको डेडिकेटेड अपने सिस्टम में PyTorch जो है इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपका सिस्टम Windows से रिलेटेड हो, Linux से रिलेटेड हो, Mac से रिलेटेड हो, हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम वाले लैपटॉप में, कंप्यूटर में, मशीन में आपका PyTorch इंस्टॉल हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि यह केवल Windows को सपोर्ट करता है या कोई Linux को सपोर्ट करता है या Mac को सपोर्ट करता है, हर एक ओएस को सपोर्ट करता है। जैसे जावा प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज होती है, वैसे PyTorch भी ओपन सोर्स है। जैसे हमने कल बताया था, open source easy to execute, easy to run, easy to understand है, इसीलिए हम लोग इसका यूज करते हैं। और इसके कंपटीशन में एक और लाइब्रेरी है tensorflow, जिसको किसने डेवलप किया है? गूगल ने, ठीक है। वो गूगल की लाइब्रेरी है tensorflow, और ये फेसबुक के द्वारा बनाई गई है। फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है मेटा, उसके द्वारा ये बनाई गई है। लेकिन सबसे पहले जो बनाया गया था इसको PyTorch को फेसबुक के द्वारा ही बनाया गया है, ठीक है। तो दोनों चीजें, दोनों लाइब्रेरी होती हैं deep learning इन्वायरमेंट के लिए ही है, ठीक है। चाहे आपका PyTorch हो जाए चाहे tensorflow है, दोनों टेंसर का यूज करती हैं, ठीक है। टेंसर एक कॉन्सेप्ट होता है, मल्टी डायमेंशनल अरे होती है, जिसका हम लोग यूज करते हैं deep learning में, आगे चल के बताया जाएगा। एक डेडिकेटेड चैप्टर ये टेंसर होता क्या है उसके बारे में, ठीक है ना। साथ ही साथ हम लोग इसको अपने AWS cloud platform में भी इसको कर सकते हैं, एज्योर क्लाउड प्लेटफॉर्म में भी इसको हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म में भी इसको हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं भैया कि Google colab Google colab को हम लोग कैसे रन कर सकते हैं, Google colab में हम लोग PyTorch को कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे अपने ब्राउजर में कैसे उसको रन कर सकते हैं, सभी चीज़ें हम लोग देखे देखते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं सीधा आपको अपने स्क्रीन पर ले सक, ले, ले चलता हूँ। सीधा मैं आपको Google colab वाले इन्वायरमेंट में ही ले चलता हूँ, जहाँ पे हम लोग प्रैक्टिकल करके, जहाँ पे हम लोग हैंड्स ऑन करके ही देखेंगे कि आखिर में Google colab का यूज कैसे हम लोग करते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं यहाँ पे आपको ले गया। अब मैं चूंकि ये पहले से ही मैं ओपन किया हुआ था और यहाँ पे आउटपुट भी पहले से रन था, मैं इसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ एक बार, तब ताकि आपको पता लगे कि आखिर में चीज़ है क्या ये, ठीक है। किससे कनेक्टेड है एक बार देख लेते हैं। यह आपका जीपीयू से कनेक्टेड है, तो यहाँ पे मैं इसको सीपीयू से कनेक्टेड उसको मैं कर देता हूँ ताकि आपको पता लगे भाई कि सीपीयू और जीपीयू में क्या डिफरेंस है, ठीक है। और कैसे आप वेरीफाई करेंगे कि हमारा सिस्टम जो है सीपीयू से कनेक्टेड है कि जीपीयू से कनेक्टेड है, और जीपीयू का वर्जन कौन सा है, सीपीयू का वर्जन कौन सा है, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे पता लग जाएंगी। तो सबसे पहले आपको Google colab का एनवायरनमेंट रन करना होता है, उसका एक link होता है colab dot research dot Google. आप गूगल में बस जाके टाइप कर दीजिए कि Google colab, वो आपको link ओपन होके आ जाएगा। उसको आप ओपन कीजिए और आपको सेम टू सेम ऐसी विंडो बन के आ जाएगी, ठीक है। वहाँ पे आप अपना पाइथन प्रोग्राम लिखें, रन करें, या आपके पास ऑलरेडी कोई कोड रिटर्न वाली नोटबुक है ऑलरेडी जिसमें कोड लिखा हुआ है, तो वो भी उसको आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं और उस पर आप अपना काम कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों, कोड लिखना इंपॉर्टेंट नहीं होता, कोड को समझना इंपॉर्टेंट होता है। और कोड तो आप रेडीमेड बहुत सारे मिल जा रहे हैं, जब से चैट जीपीटी आया है या कई सारे टूल हैं, या इंटरनेट से, गूगल से आप हर जगह से कोड ले सकते हैं, लेकिन कोड को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इस समय हमारा जो सिस्टम है, जो हमारा ये इन्वायरमेंट है, वो सीपीयू से कनेक्टेड है, सीपीयू से कनेक्टेड है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये जो रैम एंड डिस्क के सीपीयू से कनेक्टेड है। अभी मैं आपको वेरीफाई भी करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप एक प्रोग्राम देख लीजिए, वेरीफाई और PyTorch सेटअप को आपको वेरीफाई करना है तो कैसे करेंगे। उसके लिए आपको इंपोर्ट टार्च, इस लाइब्रेरी को आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको अगर आपका वर्जन कौन सा है टार्च का वो आपको चेक करना है, तो प्रिंट टॉर्च डॉट वर्जन ये कोड लिखना पड़ेगा। उसके बाद आपका जीपीयू में कूड़ा अवेलेबल है कि नहीं है। कूड़ा क्या होता है? कूड़ा होता है कंप्यूट यूनिफाइड डिवाइस आर्किटेक्चर, जो कि जीपीयू का इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जीपीयू का अगर हम कहें तो उसका माइंड होता है, ठीक है। और यही सारी प्रोसेसिंग करता है, deep learning से रिलेटेड जो प्रोग्राम है उनको वह प्रोसेसिंग करता है कूड़ा के माध्यम से, ठीक है ना। आगे इसके बारे में और भी गहरी इंफॉर्मेशन दी जाएगी, लेकिन फिलहाल के लिए अभी इतना ही। तो चलिए इस कोड को हम एक बार रन करके देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या आता है। तो मैंने यहाँ पे कोड रन कर दिया है, हमारा Google colab इन्वायरमेंट कनेक्टेड है और यह थोड़ा सा समय लेगा, उसके बाद हमारे पास ये आउटपुट लेके आ गया। आउटपुट में क्या लेके आया आपके सामने स्क्रीन पे है। यह टार्च का वर्जन है 2.1.0 है, सी यू वन टू वन, और ये फॉल्स बता रहा है। क्या फॉल्स बता रहा है? Torch dot CUDA is available. तो जब कूड़ा अवेलेबल ही नहीं है तो फॉल्स ही तो बताएगा। जब कूड़ा अवेलेबल होगा तब बताएगा ट्रू, लेकिन कूड़ा अवेलेबल क्यों नहीं है? क्यों? क्योंकि ये हमारा इन्वायरमेंट जीपीयू से कनेक्टेड नहीं है। किससे कनेक्टेड है? सीपीयू से कनेक्टेड है। कैसे कनेक्टेड है उसमें दिखा देता हूँ। अगर आपको जीपीयू से कनेक्टेड करवाना है तो आपको चेंज रन टाइम करना पड़ेगा। उससे पहले ही आपको यहाँ पे सीपीयू देखिए, सीपीयू से, टी फोर जीपीयू से या टीपीयू से, या एडवांस ऑप्शन है जीपीयू के A hundred GPU and V hundred GPU, ये पेड वर्जन में लग रहा है। अगर आपको हैवी प्रोसेसिंग करनी है, आपका डेटा ज़्यादा है, आपको ज़्यादा मेमोरी की आवश्यकता है, तो यहाँ पे आप गूगल को पैसा दे करके ये भी जीपीयू के इन्वायरमेंट उसको से खरीद सकते हैं, ठीक है।
लेकिन अभी फिलहाल जो हम प्रैक्टिकल लैब के लिए करेंगे उसमें आपको एक्स्ट्रा किसी जीपीयू की जरूरत नहीं है, जो Google Colab प्रोवाइड करता है उसी में हमारा सारा का सारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो चूंकि अभी हमारा इन्वायरमेंट सीपीयू से कनेक्टेड था इसीलिए हमारा प्रोग्राम का आउटपुट फॉल्स आया था। वर्जन तो इसने सही बताया लेकिन कुडा इज अवेलेबल तो इसको इसने फॉल्स बताया। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे टी फोर जीपीयू हमने यहाँ कनेक्ट कर दिया। जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया, disconnect and delete run time, changing run time attribute में terminate your current session, are you sure you want to continue. हमने कहा हाँ भाई, हम तो चाहते ही हैं कि अपना रन टाइम का जो एनवायरनमेंट है उसको चेंज करें, क्योंकि हमें कुडा से कनेक्टेड करना है, हम PyTorch पे काम करने जा रहे हैं, हम deep learning पे काम करने जा रहे हैं भाई, तो हम तो सीपीयू पे काम कर ही नहीं सकते। इसीलिए हमने कहा कि हम जीपीयू पे काम करेंगे। जैसे ही मैंने उसे कनेक्ट किया, यहाँ पे टी फोर लिख के आ गया, मतलब right now I am connected with GPU, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या यहाँ पे आया लिख के, connected to Python three Google compute engine back end GPU, RAM या डिस्क के बारे में सारी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। अब मैं इस कोड को रन करता हूँ, चूंकि अब मैं जीपीयू से कनेक्टेड हो गया हूँ, मैं इस कोड को रन करने जा रहा हूँ, तो उसके बाद जो आउटपुट आएगा वो आप देखिएगा कि आउटपुट कैसे चेंज होता है। अभी देखिए वर्जन तो सेम है, लेकिन यहाँ पे कुडा इज अवेलेबल, इसने कहा yes because I am connected to GPU right now, that's why CUDA is available and that is true. ये चीज मैं आपको दिखाना चाहता था। साथ ही साथ आपका एक हैंड्स ऑन भी हो गया, साथ ही साथ आपने जीपीयू भी चेक कर लिया, आपने कुडा का वर्जन भी जान लिया, आपने कुडा की अवेलेबिलिटी भी चेक कर ली, ये तीन चार चीजें आपने आज चेक कर ली। तो दोस्तों ये काफी लेक्चर इंटरेस्टिंग है, इसको आप क्विट करके जाइएगा मत, इसको देखते रहिएगा क्योंकि आपको और भी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। चलिए ये तो रहा हमने Google Colab के थ्रू कर लिया। अब हमारी दो चीजें बच गई हैं, एक या तो आपके पास खुद के एनवायरनमेंट में रन करना है या आपको क्लाउड के एनवायरनमेंट रन, रन करना है, तो उसको भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो उसके लिए हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अगर अब दूसरा टाइप देखते हैं, पहला टाइप था कि Google Colab एनवायरनमेंट में आपको रन करना है, लेकिन आप ये चाहते हैं कि मैं अपने लोकल कंप्यूटर पे ही रन कर लूं, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, PyTorch इंस्टॉल करना पड़ेगा, चाहे आप मैक ओएस यूज करें, चाहे Linux यूज करें या फिर Windows ओएस यूज करें, ठीक है। हर एक के लिए आपको PyTorch इंस्टॉल करना पड़ेगा और आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि आपके सिस्टम में जीपीयू इंस्टॉल होना चाहिए, एनवीडिया का जीपीयू होना ही चाहिए, तभी जाकर के आपका PyTorch इन्वायरमेंट या deep learning का जो प्रोग्राम है, मॉडल है, वही तभी आपका रन कर सकता है, ठीक है। Mac के लिए आपको चेक करना पड़ेगा, स्पेशल एनवीडिया का जीपीयू वहाँ पे होना चाहिए। Mac में क्योंकि नहीं होता है, इसीलिए आपको वहाँ पे ये चेक करना पड़ेगा जिसमें जो है प्रोसेस दिया हुआ है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे टाइप के, के ऊपर। उससे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि PyTorch के वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो वहाँ आपको हर एक ओएस के लिए Linux हो या Mac हो या विंडो हो, PyTorch का बिल्ड का वर्जन दिया रहेगा, आपका ओएस का वर्जन दिया रहेगा, पैकेज कोंडा, पीआईपी, लिबटार्च या सोर्स लैंग्वेज आपको कौन सी सी प्लस प्लस, जावा या पाइथन कौन सी यूज करना चाहते हैं, कुडा का वर्जन आप कौन सा यूज करना चाहते हैं, रन दी। अब आपको एक कमांड रन करनी पड़ेगी, उसके बाद यह आपका सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ उसके पैरामीटर दिए हुए हैं। दोस्तों आप इस <coughs> बुक का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उस बुक को जाके आप ले सकते हैं, जाके खरीद सकते हैं, या कहीं पे अवेलेबल है तो वहां भी आप देख सकते हैं किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप इस प्रोसेस को हम लोग करते हैं, किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप हम लोग हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम में PyTorch को इंस्टॉल करते हैं। वो सभी चीज़ें आपको नेट पे मिल जाएंगी, आपको फ्री में मिल जाएंगी, हर जगह अवेलेबल है, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। अब दूसरा पार्ट हम लोग चलते हैं रनिंग ऑन क्लाउड प्लेटफॉर्म। अगर क्लाउड प्लेटफॉर्म को आप पे आपको PyTorch रन करना है तब क्या करेंगे? रनिंग क्लाउड प्लेटफॉर्म पे आपको मशीन लर्निंग या deep learning का अगर आपको प्रोग्राम रन करना है, मॉडल बनाना है, तो आप क्या करेंगे? ठीक है, चलिए उसके बारे में देख लेते हैं। आपको पता ही होगा AWS, GCP और एज्योर, ये तीन क्लाउड प्लेटफॉर्म हैं जो इस समय अवेलेबल हैं और जिन पे हम लोग PyTorch रन कर सकते हैं अपने deep learning मॉडल को रन करने के लिए। Cloud platform provide powerful hardware and infrastructure for training and deploying deep learning model. ठीक है, उसमें आपको कुछ क्लाउड प्लेटफॉर्म में अपना कुछ हार्डवेयर या ओएस या फिर मेमोरी की कुछ आवश्यकता नहीं होती है। आप AWS से रेंट पे ले, AWS से खरीद सकते हैं, GCP से खरीद सकते हैं, या फिर माइक्रोसॉफ्ट एज्योर से भी आप खरीद सकते हैं। जितनी भी हार्डवेयर की आवश्यकता होगी, जितनी भी मेमोरी की रैम की आवश्यकता होगी, सब चीज़ वहाँ पे मिल जाती है। ठीक है, remember that using cloud service specially GPU instance incurs additional cost. वही मैं बता रहा था कि आपको एडिशनल कास्ट की जरूरत पड़ेगी। चलिए देखते हैं AWS पे हम लोग कैसे रन करते हैं और कौन कौन सी सर्विस रिस्पॉन्सिबल होती हैं to run the machine learning and deep learning environment on the AWS cloud. ठीक है, AWS offer multiple option to run PyTorch in cloud. If you prefer a fully managed service आप चाहते हैं, मतलब आप ये चाहते हैं कि AWS ही आपको इन्वायरमेंट प्रोवाइड करे deep learning का PyTorch को रन करने के लिए, तो उसका भी एक ऑप्शन है। आप क्या यूज कर सकते हैं? AWS SageMaker जो है AWS managed service है जो आपको कंप्लीट मशीन लर्निंग और deep learning के लिए प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है। इसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं होती है, सिर्फ AWS SageMaker का ही आपको पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन अगर आपको ये चाहते हैं कि आप अपना इंफ्रास्ट्रक्चर यूज करना चाहते हैं, अपना सर्वर यूज करना चाहते हैं, तो उस समय एक दूसरी सर्विस होती है AWS deep learning Amazon machine image यानी AMI उसका नाम होता है, या आप कंटेनर का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है ना। अब AWS SageMaker क्या होती है इसके बारे में दोस्तों हम लोग अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को।